नमस्कार दोस्तों मैं विनितमार स्वागत करता हूँ आप सभी के अपने सी एडियूप चैनल आज की जो हमारी टर्म्स हैं दोस्तों वो डैमिजेस से रिलेटर हैं जहां तक plaintiff की बात है तो दोस्तों बड़ी अबसी बात है कि plaintiff को तो इसमें एक रिलीफ होता ही है पर इसके साथ साथ जो defendant है उसके लिए एक punishment इस तरह से special punishment है कि भाई हम ये example सेट कर रहे हैं आपके साथ ऐसा करके जैसे मालेजिए कि हैबस कॉर्पस की rate issue हुई है किसी आदमी के खिलाफ जा किसी group of the person के खिलाफ अब उस हैबस कॉर्पस में जो आदमी नोंने निटेन किया था उसको तो बहार निकाल लिया उसके साथ ही उन पर जिरुमाना भी किया गया तो यह हो गया एक तरह से exemplary damages की ऐसा कोई ना करें और दोस्तो जादतर जो exemplary damages दिये जाते हैं वो इसलिए दिये जाते हैं क्योंकि जो act होता है किसी भी person का वो बहुत ही ज़्यादा outrageous होता है यानि कि बहुत ही ज़्यादा irresponsible, shocking और unacceptable होता है इसलिए यह exemplary damages दिये जाते है second है दोस्तो nominal damages जैसे कि इसका नाम है nominal जैनिकी नामात्र के damages अब दोस्तो यह तब दिये जाते हैं जब कोई legal right तो violet हुआ हो किसी भी आत्मी का कोई कानूनी अधिकार जो है उसकी तो violation की गी हो पर कोई damages, कोई substantial damages ना हुआ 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 हूँ ठीक ना, लग भग ना के बराबर damages हुआ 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 हूँ उस समय यह nominal damages देने पड़ते हैं क्योंकि बड़ी अबसी बात है जहां कोई right होता है वहां remedy भी आपको देने पड़ती है तो फिर आप कहते हैं कि भई ठीक है, राइट तो आपको वाइलेट हुआ है, पर कोई damages या नुकसान आपको लागए ना के बराबर है, तो इसलिए हम nominal damages दे देते हैं, तो बड़ी अबसी बात है, nominal damages होंगे तो वो पड़े कम होंगे, या वो भी नामातर के ही होंगे. Next है दोस्तो, liquidated damages, यानि कि वो damages जो कि जब भी parties कोई contract करते हैं, दो party कोई आपस में contract कर रही हैं, तो उसको contract के अंडर ही लिख देते हैं, कि भई इतना damages जो हम अगर violate करते हैं, ये perform नहीं करते हैं, तो वो क्या होगा, फिर हम एक दूसरे को दे दे. Next दोस्तो, fourth and last है, unliquidated damages, पड़ी उपसी बात है, unliquidated है, तो वो जो हैं वो तैह नहीं किये गे होंगे, अब इनको जो है, वो court decide करता है, parties जाती हैं court में, जब भी को violation होती है, जो court जो है, जो damages जो हैं उनको तैह करता है, उन्हें कहा जाता है, unliquidated damages, तो ये हैं दोस्